डियाए गया पुर्ण छैक Epic दाधी तू किचन में आप सभी का धर सागसा है आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ मीठी सी रेसिपी और आज मैं बनाने जाता हुँ manifest In Aram सूजी की खिर बना के आप सभी को दिखाऊंगů तो चलिए बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले मैं गैस ओन कर लेती हूं अब मैं इसमें थोड़ी सी घी डालूंगी मेल्ट हो जाएगा तब मैं इसमें एक तेज पत्ता चार छोटी इलाइजी डालूंगी अब मैं यह सूजी है यह सूजी में डालूंगी यह बिना बुना हुआ सूजी है बस इसे मैं एक से दो मिनट के लिए इस तरीके से भून लोंगी इसे ज्यादा नहीं बुनना है फ्रेंट्स बस एक से दो मिनट के लिए भूनना है सूजी को हलका गुर्णाय फ्रेंट्स जिसे की इसे थोड़ी सी कच्चापन हट जाए सूजी का फ्रेंट्स मैंने एक बार बच्पन में ये खीर खाई थी मेरी एक फ्रेंट्स ने इसे बना कर खिलाई थी मुझे मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया थी इसलिए मैंने जोची क्यों आज मैं वह आपके साथ रेसेपी सेयर करूँ जरूर आप बना के खाईएगा फ्रेंट्स बहुत ही टेस्टी लगती है इसे अब यह बून गिया है फ्रेंट्स अब मैं इसे ज्यादा नहीं बूनोंगी अब मैं इसमें दूड डालूंगी इतना जरूरत लगे इतना मैं डालूंगी दूड प्रेंट्स अइसे थोड़ा अच्छे तरीके से मिला लेना है जिससे की गार्ड गार्ट ना बन जाएगे क्योंकि सुजी कभी-कभी गार्ड बन जाती है थोड़ी-थोड़ी इसलिए इसमें अगर मुझे और जरूरत पड़े दूद्ध तो मैं और डालूंगी अई फिलाल में इतना ही डाल कर पकाऊंगी इसे यह देखे फ्रेंट्स इसे कंटिनू चलाते रहे रहना है जीसे की यह बैठे भी नहीं और यह साइड से लगे भी नहीं फ्रेंट्स दीरे-दीरे ठिक होते जा रही है फ्रेंट्स देखे ये इसमें मैं थोड़ी से और दू द्याट करूंगी और इसे मैं मीडियम फ्लेम में इसे दी में दी में आज में इसे अच्छे तरीके से पकाऊंगी फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक शेर जरूर करें आपनों कंजूसी बहुत करते हैं अगर पसंद आए तो जरूर आपनों लाइक करें और सेर करें अधिक से अधिक और कमेंट करके बताए फ्रेंड्स ये खीर आपको कैसी लगी अब मैं इसमें ये केसर है फ्रेंड्स जिसे मैं थोड़ी सी दूद में विवोके रखी हूँ वो डाल देती हूँ इसमें अब मैं चीनी एड़ कर रही हूँ फ्रेंड्स जितना आपको मीठा पसंद खाने का हो आप उतना डाल सकते हैं ले देखे फ्रेंड्स देरे देरे ये थीक होते जा रही है ये ठंडा खाने में बहुत अच्छा लगता फ्रेंड्स में मिल्क में डाल रही हूँ फ्रेंड्स इससे भी खिर बहुँत स्वादिष्ट हो जाती हैं ये दिइषान रखिएगा फ्रेंड्स चीनी उतना ही डाल लिए जितना आप मिल्कमेट डाल रहे हैं, अगर आपको पसंद है, तो आप चीनी अधिक डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप मिल्कमेट डाल रहे हैं, तो चीनी कम डाले हैं, क्योंकि मिल्कमेट जो होती है, वो काफी मीठी होती है, यह हो गया है अब यह जब थोड़ी थंडी हो जाएगी तो यह थोड़ी से गाड़ी हो जाएगी फ्रेंट्स इसलिए अब हमें गैस आफ कर देना है और मैं अब आपको यह खीर सर्फ करके दिखाऊ तो यह बन कर तयार है सूजी की खीर अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें फ्रेंट्स अगर मेरे चैनल पर नए है तो सस्क्राइब करना ना भूले और सस्क्राइब के बगल में बैल आइकन उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें जिससे की मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे ओके फ्रेंट्स नई वीडियो के साथ मैं फिर मिलूंगी बाई